गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम बीए पार्ट थर्ड के प्रथम प्रश्न पत्र प्रमुख पश्चिमी राजनीतिक विचारक में कार्ल मार्क्स के वैज्ञानिक समाजवाद के अंतर्गत जो चौथी अवधारणा है, इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या या आर्थिक निर्धारणवाद, <clears throat> इसका अध्ययन करेंगे। मार्क्स ने द्वंद्वात्मक भौतिकवाद की सहायता से समाजवाद को निश्चितता प्रदान की। इसका प्रयोग ऐतिहासिक तथा सामाजिक विकास की व्याख्या करने में किया। द्वंद्ववाद की व्याख्या उसने आर्थिक आधार पर की और मार्क्स ने इतिहास की भौतिकवादी, मार्क्स की इस अवधारणा को इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या का नाम इसलिए दिया जाता है क्योंकि यह ऐतिहासिक धारणा है। मार्क्स इस धारणा के माध्यम से यह बताना चाहता है कि किस प्रकार समाज में वर्ग रहे, कैसे वो वर्ग खत्म होंगे। जैसे कि मार्क्स कहते हैं, सभी राजनीतिक तथा बौद्धिक संबंध, सभी धार्मिक तथा कानूनी पद्धतियाँ, सभी बौद्धिक दृष्टिकोण जो इतिहास के विकास क्रम में जन्म लेते हैं, वे सब जीवन की भौतिक अवस्था में जन्म लेते हैं। मार्क्स द्वारा वर्णित इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या को हम कुछ शीर्षकों में देख सकते हैं, जो कि इस प्रकार है। पहला है, उत्पादन मानव की सर्वोत्तम क्रिया है। यह धारणा इस सिद्धांत पर आधारित है कि मानव को रोटी, कपड़ा और मकान की आवश्यकता है। मानव का अस्तित्व ही इस सफलता पर निर्भर करता है। यानी मानव अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए कार्य करता है। दूसरी बात वो कहते हैं कि सत्य हमेशा दो परस्पर विरोधी वर्गों में विभाजित रहता है। मार्क्स का मानना है कि सभी व्यक्ति अपने आप को संतुष्ट नहीं कर पाते। निर्धन लोगों में असंतोष के कारण दबाव सदा बना रहता है। जब यह मानव अनुभव नहीं करता है कि उसकी वह असंतुष्ट है <coughs> तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि धर्म उसे कमज़ोर बनाता है। परिणाम स्वरूप समाज में हमेशा दो वर्ग रहे हैं, एक वर्ग धनी और दूसरा निर्धन, और सत्य इन दो वर्गों में ही निहित है। तीसरी बात वो कहते हैं, परिवर्तनशील उत्पादन शक्तियों का सामाजिक संबंधों पर प्रभाव। यानी कार्ल मार्क्स का मानना है कि जीवन की भौतिक साधनों की उत्पादन पद्धति सामाजिक, राजनीतिक तथा बौद्धिक जीवन की संपूर्ण क्रिया को निर्धारित करती है। परिवर्तन होने वाली प्रक्रिया उत्पादन और उत्पादन शक्तियाँ सामाजिक संबंधों में परिवर्तन लाती हैं। उत्पादन और उत्पादन शक्तियों का विकास समानांतर चलता रहता है। और ये जो परिवर्तनशील पद्धतियाँ हैं ये कहीं ना कहीं समाज को प्रभावित करती हैं। जैसा कि वो कहते हैं कि अधिक उत्पादन की संभावना नहीं होने पर पूंजीपति या अगर उन्हें फ़ायदा नहीं होता तो कई बार पूंजीपति उत्पादित माल को नष्ट कर देते हैं। उनका मानना है कि ऐसा संकट साम्यवादी व्यवस्था में लगभग नहीं आता है। चौथी बात है उत्पादन और उत्पादन शक्ति के विकास की द्वंद्ववादी भावना, यानी उत्पादन शक्ति के विकास का निश्चित नियम है जिसकी प्राप्ति द्वंद्ववाद से हो सकती है। नेक्स्ट है इतिहास की अनिवार्यता में विश्वास। मार्क्स कहते हैं कि इतिहास का निर्माण मनुष्य के प्रयत्नों से स्वतंत्र रूप से होता है। इतिहास के प्रवाह को मनुष्य अपने प्रयास से नहीं रोक सकता। उत्पादन की शक्तियों के अनुकूल जिस प्रकार उत्पादन संबंधों की आवश्यकता होगी वे आवश्यक रूप से पैदा होंगे। नेक्स्ट है इतिहास का काल विभाजन। कार्ल मार्क्स के द्वारा इतिहास का काल विभाजन भी किया गया है और इतिहास को वे छह भागों में बांटते हैं। आदिम साम्यवादी अवस्था, इसे मार्क्स साम्यवादी अवस्था कहते हैं क्योंकि इसमें मेरी तेरी की कोई भावना नहीं थी। जो कुछ उपलब्ध था प्रकृति के द्वारा वो सबका समान रूप से था। दूसरी है प्राचीन अवस्था। इस प्राचीन अवस्था में वो कहते हैं कि वर्ग विभेद उत्पन्न हो गया था, लोग खेती करने लगे थे, पशुपालन करने लगे थे, तो यह दास अवस्था आ गई थी। तीसरी अवस्था को कहते हैं सामंती अवस्था। जैसे जैसे उत्पादन के साधनों में वृद्धि हुई, सामंत भूमि पर अपना अधिकार रखते और इस अवस्था में शोषण बहुत ज़्यादा था। चौथी है पूंजीवादी अवस्था। औद्योगिक क्रांति के बाद श्रमिक किसी भी कार्य के लिए स्वतंत्र नहीं होते, उन पर पूंजी का नियंत्रण होता है और ये पूंजीपति सर्वहारा वर्ग का शोषण करते रहते हैं। पांचवी अवस्था को वह कहते हैं सर्वहारा वर्ग के अधिनायकवाद की अवस्था। सर्वहारा वर्ग प्रमुख रूप से पूंजीपतियों का विनाश कर देता है, सारी सत्ता अपने हाथ में ले लेता है और जब ऐसा होता है तो सर्वहारा वर्ग का अधिनायकवादी शासन स्थापित होता है। इस अवस्था में श्रमिक वर्ग का शोषण नहीं होता। नेक्स्ट है साम्यवादी अवस्था। इस अवस्था को कार्ल मार्क्स वर्ग विहीन और राज्य विहीन अवस्था कहते हैं, यानी यह वर्ग विहीन और राज्य विहीन व्यवस्था है और इस व्यवस्था में ना तो राज्य होता है ना ही किसी भी तरह के वर्ग पाए जाते हैं। और कार्ल मार्क्स इस अवस्था को इतिहास की अंतिम अवस्था कहते हैं। यानी मानव सभ्यता की जब शुरुआत हुई थी तब साम्यवाद हुआ और जो इतिहास की अंतिम अवस्था है तब भी वह कहते हैं कि साम्यवाद होगा। नेक्स्ट है इतिहास की आर्थिक व्याख्या के निष्कर्ष। पहला है सामाजिक जीवन के परिवर्तन ईश्वर की इच्छा अथवा महापुरुषों के विचारों से नहीं होते, अपितु वे सामाजिक विकास के नियम हैं। यानी मार्क्स कहते हैं कि सामाजिक जीवन में जो परिवर्तन होता है वह ईश्वर की इच्छा से या महापुरुषों के कारण नहीं होता। सेकंड है, प्रत्येक युग की समस्त सामाजिक व्यवस्था पर उसी वर्ग का आधिपत्य होता है जिसके पास पूंजी होती है। यानी जो धनवान है वो ही सारी की सारी व्यवस्थाओं पर अपना नियंत्रण रखता है। थर्ड है, समस्त सामाजिक व्यवस्था उत्पादन स्थिति और उत्पादन के साधनों पर निर्भर करती है। राज्य शोषक वर्ग की आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर पाता है और इसीलिए राज्य की प्रकृति में परिवर्तन आ जाता है। यानी कि जो राज्य है वो भी शोषण का एक यंत्र है और राज्य भी केवल उन लोगों की सहायता करता है जो अमीर हैं। नेक्स्ट है, वर्ग संघर्ष मानवीय इतिहास की कुंजी है और दास वर्ग से लेकर श्रमिक वर्ग के अधिनायकवाद तक वर्ग संघर्ष ने सामाजिक व्यवस्था को परिवर्तित करने का कार्य किया है। यानी जो वर्ग संघर्ष है वही मानवीय इतिहास की कुंजी है। हमेशा से दो वर्गों के बीच वर्ग संघर्ष रहा है और वर्ग विहीन समाज की स्थापना होने के बाद यह व्यवस्था अपने आप खत्म हो जाएगी। नेक्स्ट है, मार्क्स अपने इतिहास की आर्थिक व्यवस्था के आधार पर पूंजीवाद के अंत और साम्यवाद के आगमन पर बल देता है। यानी जो इतिहास है उस इतिहास में एक दिन साम्यवाद का अंत होगा और जो पूंजीवादी व्यवस्था है वह पूंजीवादी व्यवस्था स्थापित होगी। नेक्स्ट है, कार्ल मार्क्स के इतिहास की भौतिकवादी सिद्धांत की आलोचना। पहली आलोचना है, मानव इतिहास का विकास किसी एक तत्व से नहीं हुआ है। मार्क्स केवल आर्थिक तत्व पर ही बल देते हैं। आर्थिक तत्व के अलावा राजनीतिक, सामाजिक दूसरे तत्व भी महत्वपूर्ण होते हैं और परिवर्तन और तत्वों के माध्यम से भी होता है। नेक्स्ट है, आर्थिक आधार पर सभी ऐतिहासिक घटनाओं की व्याख्या संभव नहीं है। हम आर्थिक आधार पर सभी ऐतिहासिक घटनाओं की व्याख्या नहीं कर सकते। हर घटना के पीछे आर्थिक कारण हो यह ज़रूरी नहीं है। जैसे भारत का विभाजन हुआ तो कोई आर्थिक कारण नहीं था, सांप्रदायिक कारण से वह विभाजन हुआ। तो यानी हर ऐतिहासिक घटना के पीछे कोई आर्थिक कारण हो यह ज़रूरी नहीं है। नेक्स्ट है, इतिहास के निर्धारण में संयोग तत्व की उपेक्षा। कार्ल मार्क्स ने इतिहास के निर्धारण में संयोग तत्व की उपेक्षा की है, जबकि हम मानते हैं, जैसे हम अगर ब्रिटेन के विधान को देखें तो ब्रिटेन का विधान तो पूरी तरह से संयोग पर आधारित है। तो हम संयोग तत्व को इतिहास के निर्धारण से हटा नहीं सकते हैं। नेक्स्ट है, मानव इतिहास के कालक्रम का निर्धारण संभव नहीं। जैसे मार्क्स कहते हैं कि पूंजीवाद आएगा, फिर सर्वहारा वर्ग का अधिनायकवाद होगा और फिर साम्यवाद की स्थापना होगी। चीन में पूंजीवाद नहीं रहा, लेकिन वो साम्यवादी बना। नेक्स्ट है, राजनीतिक सत्ता का एकमात्र आधार आर्थिक सत्ता नहीं है। मार्क्स कहते हैं कि राजनीतिक सत्ता उन्हीं लोगों के हाथ में होती है जिनके हाथ में आर्थिक सत्ता है, जबकि यह बात सही नहीं है। अगर हम देखें तो हम यह पाते हैं कि कहीं-कहीं सैन्य बल के आधार पर भी सत्ता हथियाई जाती है। यानी इसलिए नहीं कि वो अमीर हैं इसलिए उनके हाथ में राजनीतिक सत्ता है, सत्ता उन्होंने इसलिए प्राप्त की क्योंकि वे सैन्य दृष्टिकोण से सक्षम थे। नेक्स्ट है, आर्थिक संबंधों को राजनीतिक शक्ति द्वारा बदला जा सकता है। कई बार राजनीतिक व्यवस्था के कारण आर्थिक नीति बदलती है। जैसे 18वीं सदी में औद्योगिक क्रांति के कारण इंग्लैंड में व्यक्तिवादी विचारधारा का जन्म हुआ। नेक्स्ट है, इतिहास की धारा का राज्य विहीन और वर्ग विहीन समाज पर आकर रुकना संभव नहीं है। हम ये कहें कि एक दिन ऐसा आएगा जबकि वर्ग विहीन और राज्य विहीन समाज स्थापित हो जाएगा और वहीं इतिहास का अंत है, तो ऐसा संभव नहीं है। चीन साम्यवादी होते हुए भी एक राज्य है, उसे हम एक राज्य विहीन की श्रेणी में नहीं रख सकते। तो इस तरह से निष्कर्षात्मक रूप में हम ये कह सकते हैं कि मार्क्स की ये जो अवधारणा है इसमें भी ये कुछ कमियां देखी जाती हैं। तो इस तरह से वैज्ञानिक समाजवाद के अंतर्गत अपन इन चार प्रमुख जो उनके दृष्टिकोण हैं, अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत, वर्ग संघर्ष का सिद्धांत, इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या और द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, ये चार मुख्य सिद्धांत हैं जिन पर कार्ल मार्क्स का वैज्ञानिक समाजवाद का सिद्धांत टिका हुआ है। धन्यवाद।